गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आ जाओ सभी लाइव जल्दी से। आपकी क्लास शुरू हो चुकी है सुबह आठ बजे, कक्षा दस की NCERT math. मित्रों, कुछ दिन से ये क्लास नहीं हो रही थी, जिसके लिए माफ़ी चाहते हैं। आपकी रेगुलर क्लास चलेगी और अब बहुत कम टाइम बचा हुआ है। हम आपको जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन करवाएंगे आप उन सभी को समझ लीजिए, आपकी परीक्षा में आपको अच्छे मार्क्स दिलाएंगे, ठीक ना। तो ध्यान से समझना, बहुत आसान तरीके से बताएंगे। साथियों, आज ये नया चैप्टर होगा कक्षा दस की NCERT math, exercise 3.1 होगा। क्वेश्चन बहुत ही मज़ेदार है, चलिए देखते हैं। आफ्ताब अपनी पुत्री से कहता है और क्या कहता है, ये कहता है कि सात वर्ष पहले मैं तुमसे सात गुनी आयु का था, लेकिन अब से तीन वर्ष बाद मैं तुमसे तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। मतलब सात वर्ष पहले आफ्ताब अपनी पुत्री के सात गुनी आयु का था। मतलब अगर आफ्ताब की पुत्री तीन साल की थी तो आफ्ताब तीन सते इक्कीस साल का था। कह रहा लेकिन अब से यानी कि आज से तीन वर्ष जो और बीत जाएगा, जब तीन वर्ष और बीत जाएगा तो मैं तुमसे सिर्फ तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। क्या ये मनोरंजक है? हमारे हिसाब से तो मनोरंजक है कि सात वर्ष पहले सात गुनी आयु का था, तीन वर्ष बाद तीन गुनी आयु का हो जाएगा। इसका फिलहाल ये मनोरंजक है कि नहीं है, ये आंसर आप दीजिए ना दीजिए, इससे कोई मतलब नहीं है। मेन क्वेश्चन जो है उसको समझिए। कह रहा कि इस स्थिति को बीजगणितीय और ग्राफीय रूपों में व्यक्त कीजिए। तो सिंपल सी बात है यार, जैसे आप अभी तक हल करते आए हो वैसे ही करना है। लिखिए, माना आफ्ताब की वर्तमान आयु, आप सभी लिखिएगा, माना आफ्ताब की वर्तमान आयु बराबर यक्स वर्ष, ठीक ना। अब लिखिए उसकी पुत्री की, लिखो सभी लोग लिखो फटाफट, माना आफ्ताब की वर्तमान आयु बराबर यक्स वर्ष, पुत्री की वर्तमान आयु बराबर ये वाई वर्ष, ठीक ना। लिखते जाना मैं जो बोल रहा हूँ। नीचे क्या लिखोगे, ये हो गया ना। अब लिखिए केस नंबर फर्स्ट या फिर स्थिति पहली, स्थिति नंबर एक। ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे दो स्थिति है। पहली स्थिति ये है, फर्स्ट केस ये है कि ये सात वर्ष पहले सात गुनी आयु का था। दूसरी स्थिति ये बन रही है कि ये तीन वर्ष बाद तीन गुनी आयु का हो जाएगा। तो दो स्थिति है ना, तो पहली स्थिति के अनुसार हम चलेंगे। पहली स्थिति में क्या होगा, लिखिए सात वर्ष पूर्व, सात वर्ष पूर्व आफ्ताब की आयु। देखो ध्यान से समझना, सात वर्ष पहले आफ्ताब यक्स माइनस सात वर्ष का रहा होगा। कुछ लोगों को नहीं समझ में आया होगा, वो ऐसे समझ लें जैसे आप 10th में पढ़ रहे हो, अगर आप सोलह साल के हो आज, ठीक ना, तो सात वर्ष पहले सोचो कितने साल के रहे होगे। सात वर्ष पहले आप आज कक्षा दस में हो तो सात वर्ष पहले आप कक्षा तीन में पढ़ते थे, है ना। तो सोलह साल के आज हो तो सात साल पहले कितने साल के थे, नौ साल के थे, मतलब कम होगा ना। आज सोलह साल के हो तो सात वर्ष पहले नौ साल के थे ना। तो वैसे अगर ये आज एक्स वर्ष का है तो सात वर्ष पहले यक्स माइनस सेवन वर्ष का रहा होगा। चलिए, तो उसी तरह से उसकी जो पुत्री है, नीचे लिखो ऐसे सात वर्ष पूर्व आफ्ताब की पुत्री की आयु बराबर y माइनस सात वर्ष, ठीक ना। तो ये पहली स्थिति के अनुसार देखते जाना, ठीक ना। आगे बढ़ें, इतना नोट करते जाओ जल्दी से, तब हम आगे चलते हैं। क्वेश्चन तो आप देख लिए हो ना, अब हम चाहें तो क्वेश्चन मिटा भी सकते हैं। स्क्रीनशॉट लेते जाइए, जैसे हम आगे से हटें आप नोट करते जाइए। चलिए ठीक है, अब ऊपर लगाएंगे, स्क्रीनशॉट ले लो तुरंत रोक के। चलिए अब हम ऊपर लिखेंगे, ऊपर क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार। देखो प्रश्नानुसार क्या कह रहा है यार, ये बहुत मिटाने में दिक्कत कर रहा है। प्रश्नानुसार कह रहा कि सात वर्ष पूर्व मैं तुमसे सात गुनी आयु का था। तो आगे लिख लो, सात वर्ष पूर्व सात गुनी आयु का था, इसका मतलब ये कि पुत्री की आयु देखो कितनी थी सात वर्ष पहले, y माइनस सात थी, और ये थी आफ्ताब की आयु, यानी कि यक्स माइनस सात इक्वल ये y माइनस सात था। और गुणा किस में करोगे, किस में गुणा करोगे पता है? ये बताओ आप सभी कमेंट करके, आफ्ताब वाली आयु में मल्टीपल करोगे या फिर पुत्री वाली आयु में मल्टीपल करोगे सात का, किस में करोगे? देखो जिससे कह रहा है कि पुत्री की आयु की, मतलब पुत्री वाले में मल्टीपल करोगे ये, यानी अगर इसकी पुत्री की आयु सात गुनी भी हो जाए तब भी इसके बराबर थी। ये पहली कंडीशन है। इसको समीकरण में जब बनाओगे तो क्या हो जाएगा, ये यक्स माइनस सात मल्टीपल करोगे सात वाई माइनस ये सात सता उनचास, कोष्ठक ओपन करोगे यक्स माइनस सात वाई, ये माइनस का उनचास और प्लस का सात, तो यक्स माइनस सात वाई इक्वल माइनस का बयालीस। ये मित्रों आपका हो गया पहली कंडीशन के अकॉर्डिंग पहला समीकरण। इसको नोट कर लो जिनको लिखना है फट से, फिर हम आगे चलते हैं। नीचे वाला आप लिख लिए होंगे तो हम उसको मिटा देते हैं, ठीक ना।
आप सभी अपना क्वेश्चन एक बार फिर से देखिए। कह रहा था कि तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा, यही कह रहा था ना। तो तीन वर्ष बाद आयु पहले पता होनी चाहिए ना। अब यहाँ पर आप लिखोगे दूसरी शर्त के अनुसार, नीचे लिखो दूसरी शर्त के अनुसार, या फिर ऐसे नहीं तो ऐसे लिख लो पहले सेकेंड स्थिति, सेकेंड स्थिति, ठीक ना। सेकेंड स्थिति में क्या होगी साथियों, लिखो आ, तीन वर्ष बाद, तीन वर्ष बाद आफ्ताब की आयु बराबर x प्लस तीन। वैसे जैसे अगर आप आज सोलह साल के हैं तो तीन साल बाद आप कितने साल के हो जाएंगे, उन्नीस साल के हो जाएंगे। तो उसी तरह से आफ्ताब जो है आज एक्स साल का है तो तीन साल बाद एक्स प्लस तीन का हो जाएगा। नीचे फिर से लिखना, तीन वर्ष बाद आफ्ताब की पुत्री की आयु तो कितना हो जाएगा, वाई प्लस ये तीन वर्ष। तो ये तो हो गया इनका तीन वर्ष बाद ये कितने के होंगे, लेकिन कंडीशन अभी नहीं पूरा हुई। कह रहा था कि तीन वर्ष बाद मैं तुमसे केवल तीन गुनी आयु का रह जाऊंगा। नीचे लिखो पुनः प्रश्नानुसार, मतलब दोबारा से प्रश्नानुसार x प्लस तीन इक्वल वाई प्लस तीन। अब इसमें तीन से गुणा करोगे, कह रहा था तीन गुनी आयु का ही रह जाऊंगा ना, तो बस यही करना है, इसका गुणा करोगे तो आपको यहाँ पे एक equation मिलेगा, एक नया समीकरण मिलेगा। वो क्या मिलेगा मैं आपको दिखा रहा हूँ। आप सभी वैसे तो कर लिए होंगे मल्टीपल, तो बता दो क्या मिलेगा, और अगर नहीं किया तो बस कर लो हमारे साथ। X प्लस तीन ऐसे ही रहेगा, है ना, ये x प्लस तीन में तो कोई अंतर होगा नहीं। आगे जब अगर आप चलोगे तो ये हो जाएगा साथियों, तीन का y में करोगे तीन वाई, है ना, और तीन का जब गुणा तीन में करोगे तो ये नौ हो जाएगा। इस तरह से आपका यक्स माइनस तीन वाई इक्वल नौ माइनस तीन ये बन जाएगा समीकरण। ठीक, फाइनल में आपका यक्स माइनस तीन वाई इक्वल छः आएगा और ये equation नंबर सेकेंड कहलाएगा। दो क्वेश्चन पूछा गया था, एक तो बीजगणितीय रूप में लिखने को कहा गया था, दूसरा कहा गया था कि इसे ग्राफीय रूप में व्यक्त कीजिए। तो ये बीजगणितीय रूप में हो गए दोनों आंसर। अब इनको हम ग्राफ रूप में हल करेंगे ग्राफीय माध्यम से। तो चलिए इतना लिख लो, फिर हम दूसरे इसमें चलते हैं। काफ़ी लंबा क्वेश्चन है, इसमें ज़्यादा नंबर मिलेंगे, बड़े क्वेश्चन में आएगा। लिख लीजिए, समीकरण याद रखना बस दोनों। हो गया, आगे चलें। चलो ठीक है, नेक्स्ट स्टेप।
चलिए अब देखना साथियों इसको क्या करेंगे हम। दो equation हमें दिए गए हैं जो कि मिल गए, अभी आपने देखा था। इनको सारणी विधि से हल करेंगे, कहने का मतलब ग्राफीय विधि से, ठीक ना। फिर इनको ग्राफ पे डिनोट करना है। कुल मिलाकर के यक्स और वाई के मान जो हैं वो सारणी या ग्राफ विधि से निकालना है। तो देखना कैसे करते हैं। इसमें हम ऐसा कुछ करेंगे कि यक्स के पद एक तरफ हो जाएं और वाई और जो बाकी का चर पद है वो सब मिला के, ओ सॉरी अचर पद एक तरफ हो जाए, या फिर वाई वाला एक तरफ कर लो, बाकी सब एक तरफ कर दो। तो हम यक्स वाला करेंगे और ये माइनस बयालीस और प्लस का सात वाई हो जाएगा, ठीक ना। इतना पक्का है ना। अब क्या करते हैं मित्रों, इसके बाद हम सारणी बनाते हैं, एक टेबल, ध्यान देना ऐसे एक टेबल बनाएंगे जिसमें हम पहले में ऐसे खाने बनाएंगे यक्स वाई, इसमें आप खाने बना लो दो तीन। उसके बाद क्या करते हैं आपको पता है, इसके बाद इनके मान हम रखते हैं अलग अलग। किसके मान रखते हैं इसी में, यहाँ देखना यक्स बराबर माइनस बयालीस और प्लस सात वाई में हम मान रखते हैं। तो मित्रों अगर यहाँ पर हम वाई का मान जीरो रख देंगे, जीरो रख देंगे तो जो यक्स का मान आएगा कुल मिला के ये जीरो हो जाएगा, तो ये माइनस बयालीस आएगा, जो कि काफ़ी बड़ा मान आ जाएगा, ग्राफ में रखने में समस्या होगी। और मान रखने के लिए यहाँ पर आप बाध्य नहीं हैं, कुछ भी रख सकते हैं, जीरो से लेकर के आप अनंत तक का कोई भी गिनती रख सकते हो। तो हम बहुत छोटा मान नहीं रखेंगे, नहीं तो ये यक्स और वाई के बड़े बड़े मान आ जाएंगे, तो उनको हल करने में ग्राफ पे दिखाने में समस्या होगी। तो इसलिए ऐसा कुछ करेंगे कि छोटे मान रख मतलब आए। तो देखो अगर हम y का मान पाँच रख देते हैं, कितना पाँच, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए यक्स का मान ये माइनस बयालीस और प्लस पैंतीस घटेगा तो साथियों ये माइनस का सात आ जाएगा, जो कि काफ़ी छोटा आ रहा है ना। यानी कि यक्स का मान हमने क्या रखा पाँच, तो y का मान मिला माइनस का सात। इतना बात पक्का ना। इसी तरह से आप यक्स के अलग अलग, ओ सॉरी यक्स का मान नहीं रखा था यार, y का मान रखा था ना, यक्स का मान आया था, क्या आया था जो आपके सामने है ना, यक्स का मान आया है। तो हमने रखा y का मान पाँच रखा, तो यक्स का मान आया माइनस सात, ठीक। अब इसी तरह से छः रख लो, जब छः रखोगे तो क्या होगा, छः रखोगे तो ये सात छंग बयालीस हो जाएगा, ये प्लस का बयालीस माइनस का बयालीस, तो यानी कि ये आ जाएगा जीरो। सात रख लो, सात रखोगे सात सता उनचास हो जाएगा, ये प्लस का उनचास माइनस का बयालीस घटेगा तो प्लस का सात आएगा, यानी कि जब सात रखोगे तब क्या होगा, y का मान सात रखोगे तो ये उनचास यानी कि प्लस का सात ही आएगा, यानी कि सात पर क्या आएगा, सात ही आएगा। अब ध्यान देना, ये आपका पहला समीकरण ग्राफ विधि से हल हो गया है, जिसमें यक्स के और वाई के तीन तीन मान आ गए। इनको अभी आपको ग्राफ पे दिखाना है, मैं दिखाऊंगा, लेकिन पहले पहले हम ये समीकरण भी हल करके आपको दिखा दें। चलो इसमें भी कर लेते हैं। इसमें भी आप ऐसे कर लो, यक्स इक्वल सिक्स प्लस ये तीन वाई, ठीक ना। वाई का कोई भी मान रखो आप सभी, चाहे जो भी रख लो। चलो जल्दी से फटाफट रखो, देखते हैं फिर क्या होता है। माइनस एक भी रख सकते हो, दो भी रख सकते हो, तीन भी रख सकते हो, या प्लस में भी रख सकते हो, कुछ भी रख लो। तो चलिए अगर हम यहाँ माइनस एक रखते हैं, ध्यान देना यक्स का मान कितना आता है देखते हैं। तो ये छः गुणा तीन और ये गुणा माइनस का वन, तो मित्रों ये हो जाएगा छः और ऋण तीन, और छः में से तीन गया तो तीन। कहने का मतलब हमने जब मान रखा माइनस का एक तो हमें यक्स का मान तीन आया, है ना। तो ये एक टेबल और हम बनाएंगे दूसरे वाले समीकरण के लिए। तो इन भाई साहब का यहाँ पर हिसाब होगा, जो भी है बिना किताब होगा हिसाब, है ना। यहाँ पर ये यक्स और ये वाई, चलो ठीक है, ओके। वाई का मान हमने माइनस एक रखा था तो यक्स का मान क्या मिला था, तीन मिला था। माइनस दो रख के देख लो क्या मुसीबत है। माइनस दो रखोगे तो तीन दूना छः माइनस छः हो जाएगा और छः माइनस छः जीरो आएगा, यानी कि माइनस का दो जब रखोगे तो ये जीरो आएगा। माइनस का तीन रख लो, माइनस के तीन रखोगे तो माइनस का नौ आएगा, माइनस नौ और प्लस छः घटेगा तो माइनस का क्या आएगा, तीन आएगा। यानी इस तरह से आपके ये भी मान आ गए। अब आपके पास ग्राफ वाली कॉपी होनी चाहिए, अगर नहीं है ग्राफ वाली कॉपी तो आप ले लीजिए, और हम यहाँ पर आपको बना के तो दिखा देंगे फ़िलहाल। चलिए कोई समस्या की बात नहीं है, आप सभी देख लीजिए और समझ लीजिए, ये पूरा प्रोसेस है। सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है मित्रों कि अब इसको ग्राफ पे कैसे दिखाएंगे, तो चलो देख लेते हैं ग्राफ पे कैसे डिनोट करते हैं। ध्यान देना हाँ, साथियों, देखिए ग्राफ पे इसको दिखाने के लिए सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि ये ग्राफ बना लेना है, जिसमें आपको नंबर लिख लेने हैं लगभग में उतने जितने यहाँ पर ये आए हैं। इसलिए मैं बड़ा नंबर नहीं लाया जिससे कि ग्राफ छोटा बने, नहीं तो अगर यहाँ पे दो सौ पाँच सौ हो गया होता या फिर एक सौ उनचास एक सौ अड़तालीस तो बहुत बड़ा ग्राफ बनता, है ना। तो देखो ये छोटे छोटे नंबर आए हैं, हमने सात तक लिख लिया चूँकि यहाँ पर सात तक ही हमारे अंक हैं। अब चलो देखते हैं। देखो यक्स का मान माइनस सात है और वाई का मान पाँच है। अब यक्स पर हम माइनस सात वाले खाना में चलेंगे, और सॉरी यक्स पर माइनस वाले खाना में सात बार चलेंगे। देखो ये दाहिनी तरफ प्लस होता है, बाईं तरफ माइनस होता है, ऊपर प्लस होता है, नीचे माइनस होता है।
तो क्या करना है हमें, हमें माइनस में चलना है यक्स पर, यक्स पर माइनस में चलना है। तो ये आपका यक्स होता है, है ना, ये यक्स डैश होता है, ये वाई होता है, वाई डैश होता है। तो याद रहना चाहिए, यक्स पे ही चलना है। देखो माइनस इसमें भी है नीचे, लेकिन ये यक्स वाला नहीं, ये वाई का है। यक्स पे चलना तो इधर को आना, ये माइनस सात यहाँ मिल गया, ठीक। लेकिन वाई पे पाँच चलना है तो वाई पे पाँच ऊपर को जाएगा, मतलब ये लाइन यहाँ तक आएगा। ये यहाँ है पाँच और ये सात यहाँ है, तो क्या करें ऐसा कुछ कि दोनों मिल जाएं। तो दोनों मिलाने के लिए इसको पाँच के बराबर ऊंचाई तक ले जाओ और इसको ये यहाँ तक, यानी कुल मिला करके ये बिंदु, अ, जो माइनस सात कामा पाँच है वो यहाँ कहीं होगी। बात समझ में आई ना? इसी तरह से सारे बिंदु पहले रख लीजिए, उसके बाद एक ग्राफ बनेगा, देखना। उसके बाद क्या है, यक्स जीरो रहे, जीरो मतलब यक्स इसी लाइन पे रहेगा, इसमें से ना इधर भागेगा ना उधर भागेगा, ठीक है। वाई कह रहा कि छः हो जाएगा फिर, तो चलो ठीक है ले चलते हैं वाई को छः नंबर, यानी यहाँ तक, यानी कि जीरो कामा छः जो है यहाँ मिल गया। आगे देखना, सात कामा सात, यक्स पर सात जाओ प्लस में और वाई पर भी सात प्लस में। कहने का मतलब ये ऐसे और ये यहाँ से, ये सात कामा सात यहाँ आएगा, है ना। इतना बात पक्की ना, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। ओके, अब क्या होगा, हमने तीनों रख लिया ना। अब मित्रों एक लाइन खींचेंगे, ग्राफ बनेगा, यही आपको जो बनाना था। ये बिंदु यहाँ पर आके मिलाना लगभग आपको, ठीक ना। अब ये सारा जो, अ, झमेला मैंने खींचा है इसको मिटा दो, इससे कोई मतलब नहीं है। ये मैं आपको दिखाने के लिए, वहाँ तक ले जाने के लिए ये सब डांट वाट किया था, ठीक ना। आपको वहाँ पे छोटी सी बिंदी रखना है पेंसिल प्रकार से, एग्जाम में करना तो ऐसे गोचना नहीं। तो इसको ऐसे मिलाओगे अब कैसे, ये उस बिंदु से होते हुए ऐसे जाना चाहिए और वहाँ तक। ये आपका पहला समीकरण के लिए ग्राफ हो गया। दूसरा equation के लिए भी इसी तरह से आप लगा लोगे, उम्मीद करते हैं। चलो दिखा देता हूँ। यक्स पे तीन चलना है प्लस में, वाई पर माइनस में एक चलना है। तो यक्स पर तीन प्लस में यहाँ हो गया, वाई पर माइनस में एक मतलब हल्का सा नीचे आएगा, यानी कि तीन कामा माइनस एक मिल गया। आगे देखना, एक्स पर जीरो वाई पर माइनस दो, तो यक्स पर मतलब किसी तरफ नहीं बढ़ना, वाई पर माइनस दो यानी यहाँ कहीं होगा। आ, ये जीरो कामा माइनस दो, ठीक ना, यहाँ पे होगा। अब आगे ध्यान देना, माइनस तीन माइनस तीन दोनों है, एक्स पर माइनस तीन यहाँ कहीं है और वाई पर माइनस तीन यहाँ कहीं है। इसको ऐसे लाओ, इसको ऐसे लाओ, तो ये तीन ये माइनस तीन और तीन यहाँ आ गया। अब इसे अगर आप ग्राफ का रूप दोगे तो क्या बनेगा, सोचो सोचो क्या बनेगा। ये यहाँ पर है, यहाँ पर है और ये यहाँ पर है। तो साथियों इसको आप ऐसे बढ़ा के खींच सकते हो, ये ऐसे होते हुए निकल जाएगा। तो ये था आपका ग्राफ। पहला क्वेश्चन उम्मीद करते हैं कि आप समझ गए होंगे। कैसी लगी आपको क्लास ज़रूर बताना। अगली क्लास के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। अगर आप इस क्लास को PVRstudy apps में देख रहे हैं तो जो पेड वाला कोर्स है उसे आप अगर परचेज करते हैं तो आपको ये क्लास तो मिलेगी ही, इसके अलावा पूरा कंप्लीट कोर्स भी मिलेगा। अगर आप इसे फेसबुक पर देख रहे हैं तो PVRstudy के ऑफिशियल फेसबुक पेज को तुरंत फॉलो करें। अगर आप इसे फेसबुक, यूट्यूब कहीं भी देख रहे हैं और PVRstudy apps नहीं इंस्टॉल किए तो प्ले स्टोर से PVRstudy का एप्लीकेशन इंस्टॉल करें और कंप्लीट कोर्स घर बैठे पढ़ें। हर दिन सुबह आठ बजे से देखना ना भूलें कक्षा दस की NCERT में। चलते हैं फिर, जय हिंद। साथियों याद रखिएगा, इस क्लास को दोस्तों को शेयर करिएगा ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि आपको फ्री वाली क्लासें उपलब्ध हो सकें। जितना ज़्यादा व्यू जाएगा, जितना ज़्यादा आप सभी शेयर करोगे यूट्यूब पर, उतना ज़्यादा हम आपको फ्री कोर्स यूट्यूब पर उपलब्ध कराएंगे, नहीं तो फिर अन्यथा आपको पेड करना ही होगा। Thank you.